नमस्कार आप देखरें नेशन लाइफ, मैं हूँ आपके साथ काजल चौधरी समुद्रे चक्रवाद विपरजोय की आज गुजरात कच और कराची टटके बीज तक्कर होगी बेहट चक्षिशाली इस तूफान के लैंडफिल को देखते हुए कच समेट गुजरात के पूरे टटी इलाकों में आज लॉंग डाउन रहने वाला है गुजरात के सभी टटी शेतरों में स्कूल कॉलेजिस बंद कर दिये गए हैं पुलेज प्रशाशन के नुमति से लोगों को निकलने दिया जाएगा गुजरात सरकार ने अब तक राज्य के आठ जिलों में से 74,435 लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुचाया है तो वहीं समुद्री चक्रवाद से प्रभावित होने वाले जिलों के गाउ में 1444 लागू कर दी गई है बतादे समुद्री चक्रवाद विपरजुआए अब गुजरात के एकदम करीब पहुँच चुका है ताजा अपडेट के रुसार इसकी दिशा में थोड़ा बदलाब जरूर देखा गया और ये कच्च की तरफ मुड़ा है ऐसे में कच्च को सबसे जादा अलर्ट पर रखा गया राज्यसलकार अभी तक कुल आठ जिलो में से 44,435 लोगों को समुद्री और खत्रे वाली जगाओ से हटा कर दूसरी जगाओ पर शिफ्ट कर चुकी है जुनागर में 4,604, कच्च में 34,300, जामनगर में 10,000, और बंदर में 3,479, देव भूमी दौरका में 5,032, गिर सुमनाथ में 1,605, मौर्भी में 9,243, और राजपोट में 6,089 लोगों को सरक्षी जगाओ पर रखा गया है गुजरात के इन शेत्रों में भारी बारिश हो रही है और हवा की गती काफी जादा है इसके चलते द्वारतादीश मंदिर से लेकर सुमनाथ समे तमाम मंदिर आज गुजरात में बंद रहने वाले हैं विपरजोय तुफान के नजदीक पहुंचते हुए इस भयावयत असर देखने को मिल रहा है गुजरात में आज कुछ समूदरी के किनारे वाले इलाकों में भारी बारिश का अलट है बीते दिन कच के अंजार से सबसे जादा बारिश डर्ज की गई समूदरी तुफान का लैंडफॉल आज शाम चार बजे से आठ बजे के बीच होने की उमीद जटाई जा रही है मौसम विभाग के अनुसा लैंडफॉल के बाद भी गुजरात के टटी और दूसरे इलाकों में इसका प्रभाव देखा जा सकता है ऐसे में लोगों को घरों से बाद नहीं निकलने की चेतावनी दी गई है और 16-17 जून का अलर्ट भी घोशित कर दिया गया है महा तुफान विपर जोई गुजरात के अब बेहत नजदीक पहुच चुका है ये कच के जखाव पोर्ट से 200 किलोमीटर की दूरी पर है मौसन विभाग के अनुसार तूफान के टक्राने का समय 120 से लेकर 135 किलोमीटर की रफ्तार से हवाय चलेंगी इतना ही नहीं हवाओ के जोपों की घती 150 किलोमीटर भी हो सकती है बता दे ये अभी 165 किलोमीटर प्रजिक घंटी की रफ्तार से बढ़ रहा है लेकिन अभी जखाव पोर्ट से 200 किलोमीटर की दूरी पर है इससे बचने के लिए सभी फुक्ता इंतजाम किये गए है केंद्रसका खुद इस पर अपनी नजर बनाए हुए है गुजरात में रेड अलोर जारी है तो इसका असर मुंबई, गोवा, करनाटक, केरला और तमिलनाडू में दिखेगा और राजिस्तान में ये 16 जून को 10 तक दे सकता है